फ्रेंट्स आज हम बात कर रहे है यस बैंक की आज यस बैंक में मामुली तेजी बनी लेकिन इस्टॉक अभी भी 13 से नीचे तो क्या यहाँ पे पैनिक होना चीए क्योंकि इसने 13 के मजबूत सपर्ट को तोड़ दिया या फिर इस्टॉक यहाँ से सांदार तेजी के साथ बा अपड़ा तो उसी गलती को आगे रखके नए मैनेजमेंट प्रसांद कुमार ने ठान लिया है कि उस गलती को फिर से न दोराए जाए और उन बड़े कॉर्परेट घरानों को अवेड किया जाए जो आगे जाके डिफॉल्ट कर जाते है तो इसलिए उन्होंने एक नया रा आगा अगर आपने yes bank में निवेस किया हुआ है तो आपको आपका डर खत्म हो जाएकी क्रियो के मादेम से क्योंकि पूरी रणनीती है प्रसांद कुमार की जिसको इस वीडियो के मादेम से मैं डिसक्स करूंगा जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि Yes Bank की भावी रणनीती क्या है और इस रणनीती के उपर चलके Yes Bank आने वाले समय में इंडिया की Top 5 बैंक में आ सकती है तो उसको हम डिसकस करेंगे और जानने की कोसिस करेंगे क्या Yes Bank में बड़ी तेजी जल्द बन जाएगी या फिर यहाँ पे और गिराउट की समय में लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एक बेल आज के कारोबार को डिस्कस कर लेते आज Yes Bank का इस्टॉक 12.85 पर ओपन हुआ हाई इसने 12.90 की बनाई लेकिन लोग में ये 12.70 तक चला गया और बाद में 12.80 पर इसने 0.39 परसंट की अपके साथ में क्लोजिंग दिये तो थोड़ा सा पॉजिटिव माहुल है लेकिन बड़ करोड का वालिम हुआ था लेकिन आज 11 करोड का वालिम है तो पिछले एक मेने से इसका एक जैसा ही वालिम है जो इस बात को साबित करता है कि अभी भी स्ट्रॉक मजबूत है अगर निप्टी 50 की बाद के तो आज 15,885 पर करीब 0.77 परसंट ही अप क्लोजिंग दिये निप प्रसान कुमार की रंडियती के ऊपर जैसे कि आपको पता ही होगा Yes Bank को डुबानने में राणा कपूर ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी उन्होंने अपने खुद के थोड़े से फाइदे के लिए उन्होंने पूरे काइदे कानून नियमों को ताक पे रख दिया था और बिना किसी डॉक्यमेंट को वेरिफाइड करे कमपनी की बैग्राउंड जाचे बगर उनको लॉन बाटा था और बाद में वो सारे के सारे लॉन डिफॉल्ट हो गए थे और इस वज़े से आखिर कार में Yes Bank को डूब जाना पड़ा और रिज़र बैंक ने अपने हाथ में कंट्रोल लेके उसको SBA के हाथों में सौपा और SBA ने फिर प्रसांद कुमार को इसकी बागडोर सौपी तो प्रसांद कुमार के हाथ में जब आई बैंक तो बहुत बड़ा हुआ NPA था साथ में ग्रहकों का विश्वास खत में हो चुका था लगातार कस्टमर तूट रहे थे तो ऐसे में प्रसांद कुमार ने फिर सबसे पहले जो ठाना कि इस बैंक की जो इमेज है उसको बड़ा जाए तो इसके लिए जरूरी है कि बैंक को पूरी तरह से डिजिटल प्लेटफर्म पर खड़ा किया जाए एक लेटेस्ट टेक्नोजी के माद्यम से बैंक का कारोबार ऐसा हो जो दूसरों से हटके हो तो इसलिए उन्होंने तुरंट अमेरिकन कमपनी सेल्स फर्स के साथ में कॉलबरेशन किया जिसके तयात उनको लेटेस्ट टेक्नोजी मिली और उस टेक्नोजी के दम पे उन्होंने अपने कस्टमर को अट्रेक करना शुरू किया यानि जो लॉन लेने की प्रक्रिया वगेरा जो बहुत समय लग जाता है उसको बिलकुल आसान कर दिया तो उसके लिए भी उन्होंने रास्ते खोईने शुरू कर दिये तो फ्रेंट्स जो लोगों का विश्वास खत्म हो गया था उसको फिर से कायम करने के लिए उन्होंने एपडी के उपर सांदार इंट्रेस देने की पेसकस की यानि जो कस्टमर का जो FD है उसके उपर उन्होंने अच्छा रिटन की जो पेसकस की तो कस्टमर उनकी तरब अट्रेक होने लगे उपर से उनको सांदार डिजिटल टेक्वनोलोजी से रूबरू करवाया गया और इसका नतिया यह हुआ कि उनकी FD के अंदर जो कस्टमर बे अगे है सबसे क्योंकि जैसे कि आप देख रहे हो तो DCB Bank 5.70 से लेके 6.50 का FD के उपर इंट्रेस्ट दे रही है उसी तरह से Instant Bank 5.50 से लेके 6.50 दे रही है RBL Bank 5.40 से लेके 6.50 दे रही है और Yes Bank 5.25 से लेके 6.50 दे रही है तो इस तरह सी यह जो बैंके है यह जो चार बड़ी बैंके यह एक जैसा ही यानि 6.50 का FD के उपर इंट्रेस्ट दे रही है तो कस्टमर अट्रेक हो जाता है Yes Bank की तरह से क्योंकि Yes Bank की सर्विस भी बहुत आने से सारा का सारा कामकाज ऑनलाइन हो रहा है और बहुत जल्दी हो रहा है कम समय में हो रहा है तो इससे उनका कस्टमर बेस बढ़ रहा है और जब उनका कस्टमर बेस बढ़ गया उनके पास जब फंड जमा हो गया FD के रूप में तो उसको फिर बाटना होगा लॉन के और उनकी loan book काफी समय से कमजोर थी उस loan book को मजबूत करने का रास्ता खोज लिया तो उसके लिए उन्होंने फिर अलग-अलग बड़ी-बड़ी finance कंपोनियों के साथ में business type करना शुरू कर दिया तो आपको पता ही होगा तीन से चार दिन पहले जब new nickel कराई थी यस bank ने India Bulls Home Finance Limited के साथ में एक business type किया है जिसके तहएत RBI के द्वारा जो नियम बनाएगा जिसके तरब से banking और gear banking finance संस्ताय दोनों मिलके loan के लिए अपना एक business type कर सकते हैं और उसका फाइदा उटाते हुए यस bank ने India Bulls Home Finance के साथ में business type किया जिसके तहएत अब जो इंडिया Bulls Home Finance के जो customer है उनको यस bank अपना loan बाटेगी तो इस तरह के से उनकी जो loan book है वो मजबूत होते जाएगी और इसी तरीके से उन्होंने इससे पहले PNB Housing Finance के साथ में भी ऐसे यह business type किया हुआ है तो उनके customers को PNB Housing Finance Limited के जो customer है उनको भी loan yes bank के माधियम से बाटा जा रहा है तो जो उन्होंने एक unique तरीका अपना लिया है जो बड़े घराने उनको अवर्ड करके जो loss होने वाला है उसको इस तरह से business type के माधियम से पूरा किया जाए और अपनी loan book को मजबूत किया जाए साथ में वो बड़ी auto company के साथ में business type कर रहे है पिछले उन्होंने टाटा मोटर्स के साथ में business type किया जिसके तयाथ टाटा मोटर्स के जो customer है उनको finance service प्रवाइड की जाएगी yes bank के माधियम से और इसी तरह से उन्होंने जो अभी latest update आई उसके bank के साथ में yes bank को select किया इसका मतलब वो जानते है कि यह bank उस लेवल की है यानि ice ice bank के लेवल की yes bank है वैसी ही service दे पाएगी अपने customer को तो यह बहुत अच्छी बात है और इस वज़े से customer भी base है उनका बढ़ने वाला है तो यह जो business idea उन्होंने निकाला है इसकी वज़े से जल्द उनकी सेहत में बहुत जादा सुधार होने वाला है क्योंकि पहले उन्होंने अच्छी खासी FD interest rate अच्छी दे के customer base उन्होंने बढ़ाया वहां से उन्होंने बहुत सारा deposit earned किया और अब इसको loan के रूप में बाटेंगे अपने customer को तो इसके लिए उन्होंने बहु बहुत जल्द इंडिया की top 5 bank में ला सकती है और सबसे अच्छी बात यह है कि वो पूराने NPO को भी छोड़ना नहीं साते उसको भी recover करने की पूरी कोशिस कर रहे और इसके लिए उन्होंने top 75 बड़े professional की टीम बनाई हुए जो लगातार NPO की recovery कर रहे पिछले जिदम उन् पैनिक महुल करेट किया जा रहा है बहुत सारी broken firm है जो इसको लगातार बोल रहे है कि yes bank बहुत ज़दा वीक है तो उस बात को आपको अच्छे से समझना होगा जब इसका FPO लाया गया और बड़े bankों ने इसमें जब निवेस किया उस समय भी उनकी जो price रखी गी थी बैं अगर कोई इसका sell का target 10 रुपे दे रहा है तो वो बात तो गले उतरती नहीं है इसका मतलब तो इसमें कोई बड़ा जोल है तो इसके लिए बात आप समझे और इसकी price बहुत कम है यह fair value है यहाँ पे आप जितना चाहे उतना investment बढ़ाए अपना आने वावाले समय में definitely इसक बढ़े की और जल्द यह 3D region में जाएगा और आप सोच भी नहीं पाएगा उतनी जल्द इसकी price बढ़ जाएगी क्योंकि आपको मैंने पूरी रणियती प्रसांद कुमार की बता दिये किस तर से उन्होंने FD के जरिए अपना fund लाया और उसको lawn के रूप में बाटना सुर बढ़े की और पिछले दोगा आपने देखा हुगा उन्होंने सांदा रिजर्ड भी पेस किया है तो इसलिए आप डरने कि आपको कोई जरूत ने आप यहस में बने रहे यह आपको डेफिनेटली बहुत ही अच्छा रिटन देगी लेकिन फ्रैंड कोई भी इन्वेस्में करने से पहले अपने फाइनेस एड़ेजर से एक बार एड़ेज ले ले यह अपना खुद का रिसर्च करे क्यों कि मैंने वीडियो आपके एड़ेशन परपच के लिए ही बनाया है वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरू कीज़े और चैनल को सब्सक्राब कर दीजिए थ अधिए।